देखिए ऐसा है कि पहले भी काफी लंबा इन्होंने गैप रखा था समय अब दिका लेकिन इस वार थोड़ा सा घटाया है लेकिन इन्होंने बड़ी हरानी की बात है कि ये चुनाव में कम से कम 45 डेज का इनको प्रॉसेस रखना चाहिए लेकिन गुजरात के चुनाव हिमाचल के साथ होना ताई था लेकिन इन्होंने कुछ संकेत कुछ और देते हैं दिया जा रहा है कि सब समझते हैं क्या संकेत हैं मैं खुद हिमाचल से हूँ और मैं एड्वोकेट संजे शर्मा हूँ सुप्रिंग कोट आई कोट देली में होता जाना चाहूंगा कि आज हमने रेपरेजेंटेशन भी दी है प्रकरतियम परियवन संदेश युवा प्रत्यक्ष राज शर्मा के द्वारा कि जो हिमाचल है बड़ा सेंसिटीव सा स्टेट है और इसमें सबसे बड़ी बात ही है कि आज की डेट में रोजगार नहीं है पाक का मसला चर रहा है उन्हें ड्रक पाक बना रहे हैं लेकिन उसमें आप लों को बता हूं कि इन्हों नहीं टेंडर जो है वो टेंडर चपने से पहले ही रिलीज कर दिया पक्षा हैं नौकर शाही कर रही है तो राजनीतिक्या की कमजोरी है जो राजनीतिक्यां सब चीजों को नौकर शाह को या व्यवस्था को नियंत्रित नहीं कर पाता लेकिन यह यह भी देखने का है कि जब कमिशन से पूछा गया कि जो freebies की बात आई तो जो एक मेना पहले से ही जो चल रहा है, manifest it, manifestit गोता है तो जो declaration चल रही दिए उसके उपर क्या नियंटर होगा उन्होंने हाथ कढ़े कर दी हैं यह कहा जाए कि सबने इंत्रीत है तो चुनाम में रूती Onlineünd की बात है कि मार्चल जो है वो नशे के विक्राल घेरे में आ चुका है उसकी जो बॉडर स्टेट पंजाब वहां से एक वाइट सबस्टांस जो इंपोर्ट होता है और नशा बाटने वाले बाटते हैं बच्चे उसमें ग्रैपल्ड हो रहे हैं बच्चे दिरोजगार हैं बच् में दिया जाता है कहा जाता है उसके बाद वो नशे का अधी हो जाता है तो उसी में अपना जीवन व्यर्थ कर रहा है यह से करने जीवन को समाहित कर रहा है और कुछ करने लाइक नहीं रहा जाता है इसके लिए सरकार ने अभी तक कुछ नहीं किया है और इलक्शन कमिशन